हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आज मैं आपको Google फॉर्म्स पे, ठीक है, Question paper बनाना बताता हूँ, ठीक है, बहुत आसान है, ठीक है। इसमें कुछ क्वारीज आ रही थी तो पूछ रहे थे सभी मुझसे, तो मैंने आपको बता रहा हूँ। मैंने ये क्रोम खोला, क्रोम पे गूगल आ गया, गूगल गूगल पे टाइप किया, ठीक है, मैंने कई बार सर्च किया है, तो गूगल फॉर्म डॉट कॉम, ठीक है, मैंने इस तरह क्लिक किया तो ये आ रहा है यहाँ पे Google forms and sign in, ठीक है। अच्छा, ये मैंने क्लिक किया। इससे पहले मैंने आपको ये डेस्कटॉप साइट ही यहाँ पे ओपन कर रखी है। आप यहाँ पे चेक बॉक्स कर लेंगे, क्योंकि अगर इसको नहीं करेंगे तो आपको इस तरीके से खुलेगा, ठीक है। लेकिन अगर आप ये डेस्कटॉप साइट पे क्लिक तो ये आपके लिए आसान होता, बेहतर होता है, इससे क्योंकि आगे मदद मिलेगी, मैं बताऊँगा इसमें कहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से किया और ये हमारा गूगल फॉर्म्स खुल के हमारे सामने आ गया। अब ये देखिए यहाँ पे ब्लैंक, ये आ रहा है प्लस का साइन, यहाँ पे आप क्रिएट कर दीजिए, क्लिक कर देंगे तो ये आ गया हमारे पास। अच्छा, अब इसमें सबसे पहले देखिए इस तरीके से वाइट वाइट दिख रहा है, कुछ खास अच्छा नहीं लग रहा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये जो बना हुआ था, ये जो है इस तरीके से बना हुआ था, मैंने इस पर क्लिक किया है, ठीक है, ये क्लिक कर दिया तो इस पर थीम चेंज कर देंगे, चूज़ इमेज कर देंगे। अब ठीक है, इमेज आप आ, कोई सी भी ले सकते हैं, आप इतने सारी अपना फ़ोटो डाल सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। मान लो अगर ये स्पोर्ट्स एंड गेम्स का भी है, स्पोर्ट्स एंड गेम्स वाले बहुत सारे हैं, ठीक है, मुझे ये मान लो लग गया, ठीक है, मैंने ये फुटबॉल ले लिया, बास्केटबॉल का, अच्छा लग रहा है, इस पर इंसर्ट कर दिया तो ये यहाँ पे ऊपर आ जाएगा। ये देखिए इस तरीके से आ गया, ये इस तरीके से दिखेगा। अब आप चाहें तो इसका कलर चेंज कर सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से कर, ये भी ले सकते हैं। ये देखिए जो लाइन चेंज हुई है। अब ये जो नीचे थीम है, मान लो ये डार्क कर दिया मैंने, इस तरीके से आप कर सकते हो। ये तो हो गया हमारे पास, थीम चेंज कर दिया मैंने, ये हटा दिया। इसके बाद आप जाएंगे पहले, सबसे पहले सेटिंग में जाएंगे, ठीक है, सेटिंग में कुछ सेटिंग्स आपको चेंज करनी है, ठीक है। कलेक्ट ईमेल्स, ईमेल्स कलेक्ट करनी है हमें, लिमिट वन रेस्पॉन्स, क्योंकि मान लो अगर एक से ज़्यादा रिस्पॉन्स देगा तो अच्छी बात नहीं है, ठीक है। See summary chart and text, ये क्योंकि जब बच्चे रिस्पॉन्स दे देंगे उसके बाद हमें क्या चाहिए वो चीज़ मैंने क्लिक कर दी, ठीक है। जैसे जैसे मैं करता जा रहा हूँ वैसे वैसे आप करते रहिए। सो प्रोग्रेस बार, ठीक है, अगर आप बड़े बच्चों के लिए बना रहे हैं तो Question paper भी सफल कर सकते हैं। जैसे हर एक बच्चे के लिए क्वेश्चन नंबर जैसे अलग अलग आएंगे, जैसे आप कंपटीशन में हम देते थे वैसे ही हो जाएगा। मेक this क्यूज, क्यूज बना रहे हैं, ठीक है। इमीडिएटली आफ्टर ईच सबमिशन, यह है लेटर आफ्टर मैनुअल, मैंने कर दिया, ये सेव कर दिया। ये हमारी बेसिक इन्फॉर्मेशन थी जो कर दिया। अब अनटाइटल फॉर्म आप मान लीजिए किसके लिए बना रहे हैं, मैंने टाइटल ले रखा है, स्पोर्ट्स के लिए बना सकते हो आप, ठीक है, मान लो मैथमेटिक्स के लिए बना सकते हैं, ठीक है। मैंने बना रहा, मैं बना रहा हूँ मान लो स्पोर्ट्स के लिए, ठीक है। अच्छा, स्पोर्ट्स से पहले भी मैं एक चीज़ और चेंज कर सकता हूँ यहाँ पे, ठीक है, कि ये रहा, ठीक है, फ़ॉन्ट मान लो चेंज करना है आपको तो ये बेसिक है, इस तरीके से कोई सा भी ले सकते हो मान लो। ठीक है, मैं प्लेफुल ले लिया, ये अच्छा लगेगा जैसे। ठीक है, तो अनटाइटल्ड फॉर्म में मैंने अब डाल दिया यहाँ पे स्पोर्ट्स। ठीक है, कैपिटल में ले सकते हैं, एस पी ओ स्पोर्ट्स डाल दिया। अब मैं स्कूल का नाम भी दे सकता हूँ नीचे जो फॉर्म डिस्क्रिप्शन में लिखा है, मैं स्कूल का नाम भी दे सकता हूँ कि स्कूल कौन सी से है। ठीक है, तो R S B B, R S B B East Vinod Nagar. ठीक है, ये स्कूल का नाम डाल दिया मैंने। अब ये ईमेल एड्रेस यहाँ पे कनेक्ट करेगा। ठीक है, स्कूल का पूरा नाम डाल देता हूँ, ये आईडी, इस तरीके से ये मैंने फॉर्म भर दिया पहला। अब ये ईमेल एड्रेस लेगा। ठीक है, अब इसमें क्या है और क्या चीज़ चाहिए होगी, सबसे पहले बच्चे का नाम, डेफिनेटली बच्चे का नाम ही चाहिए होगा। ठीक है, तो बच्चे का नाम एन ए एम ई। अब जो बच्चे का नाम है ये, अब ये देखो नीचे शॉर्ट अपने आप इसने चूज़ कर लिया कि बच्चा गूगल वाला बहुत समझदार है <laughs> क्योंकि इसने बोला शॉर्ट आंसर। ठीक है, आप शॉर्ट आंसर पर क्लिक कर देंगे, यहाँ शॉर्ट आंसर हो जाएगा आपका। क्या है आंसर की, आंसर की कोई ज़रूरत नहीं है, रिक्वायर्ड कर दिया। ठीक है, अब दूसरा क्वेश्चन, अब यहाँ पे देखिए दूसरा क्वेश्चन जब हम लाएंगे तो कैसे ये प्लस का साइन लगा हुआ, यहाँ पे प्लस का साइन पे क्लिक करेंगे तो ये दूसरा क्वेश्चन आ जाएगा। अब दूसरा क्वेश्चन क्या हो जाएगा, जनरली हम लेते हैं स्टूडेंट्स आईडी। ठीक है, हमारा जो वैलिड वो है स्टूडेंट आईडी, स्टूडेंट आईडी लिख देंगे तो देखो उसने अपने आप ले लिया, शॉर्ट आंसर है। ठीक है, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, दे लिया उसने। अब इसमें शॉर्ट आंसर टाइप में क्या करेंगे, नंबर्स हैं, डेफिनेटली नंबर से नंबर ही भरी जाएंगे आईडी। ठीक है, ठीक है, अब इसमें क्या है, नंबर्स हैं, आप इसमें लेंथ भी दे सकते हो कि मतलब कितने टेक्स्ट चाहिए, नंबर, ये है इस नंबर। अब वो नंबर क्या होना चाहिए, no, not equal to, not between, whole number, less than, less than, more than, greater than. ठीक है, तो लेस देन और इक्वल टू, ठीक है, तो लेस देन और इक्वल टू पे क्लिक कर लूँगा तो कितने नंबर्स होने चाहिए हमारे में, ग्यारह नंबर्स होंगे आई स्टूडेंट आईडी में। अब इसमें कस्टम एरर, जब वो गलत डालेगा तो क्या आएगा, रॉन्ग, रॉन्ग आईडी, ये मैंने लिख दिया। जब वो आएगा दिखाएगा, जब बच्चा गलत आईडी डालेगा तो ये आएगा उसके ऑप्शन में। ठीक है, आंसर की कोई ज़रूरत नहीं है, रिक्वायर्ड हो गया। अब देखिए ये दो चीज़ें हो गई, ये बहुत अच्छा। अभी कैसे दिख कैसे रहा है ये देखिए, अब ये जो ऊपर व्यू आ रहा है, आई का व्यू बना हुआ, इस पर क्लिक कर देंगे तो आपको दिख जाएगी आपने जो बनाया वो कैसा लग रहा है। ठीक है, ये देखिए इस तरीके से ये आपका Question paper दिखेगा, अभी तक का इतना Question paper दिखेगा। ठीक है, ऊपर sports, R S B B Nagar, email डालेगा बच्चा, नाम डालेगा, स्टूडेंट आईडी डालेगा। ठीक है, अब ये हो गया। अब देखिए अब क्या है, अब मेरे पास ये डाल दिया। अब मैं इसमें क्वेश्चन लगातार ऐड करेंगे थोड़ा अच्छा नहीं लगेगा, थोड़ा अच्छा बनाने के लिए क्या करेंगे, ठीक है, सेक्शन ऐड कर लेते हैं। ठीक है, क्वेश्चन तो ऐड कर हो जाएंगे, लेकिन यहाँ जो दो बार लग रहे हैं इस तरीके से रेक्टेंगल, इस पर क्लिक करेंगे तो नया सेक्शन चालू हो जाएगा। ठीक है, ये नया सेक्शन हो गया। अब इस पर सेक्शन पे हम डाल देंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, ठीक है, या शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। तो ये मान लो पहला मैं बना रहा हूँ मल्टीपल Multiple type question, multiple type question हो गए। डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं आप इसके नीचे, डिस्क्रिप्शन दे देंगे आप each question carry one marks, ठीक है, ये हो जाएगा each question carry one marks, ये लिख दिया आपने। अब देखिए अब ये हो गया। अब यहाँ पे आप क्वेश्चन ऐड करते जाइए। ये मैंने पहला क्वेश्चन डाला, पहला क्वेश्चन मान लो how many players in cricket team, ठीक है, क्रिकेट टीम में कितने प्लेयर होते हैं, कितने खिलाड़ी होते हैं, इस तरीके से मैंने ये क्वेश्चन डाल दिया, ठीक है। अब इसमें क्या है, इसका शॉर्ट आंसर, अभी शॉर्ट आंसर तो है नहीं, डेफिनेटली मैं मल्टीपल चॉइस बना रहा हूँ, तो यहाँ से ये हम चेंज कर लेंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, इस पर क्लिक कर लिया, ये देखिए मल्टीपल चॉइस, अब ये ऑप्शन आ गए, दस होते हैं, ग्यारह होते हैं, बारह होते हैं या सिक्स होते हैं, ठीक है। इस तरीके से ये मैंने ये डाल लिया। अब इसमें क्या है, मैं इसमें आंसर भी, आंसर हम पहले जी देखो Question paper बनाने में जितनी मेहनत कर लें वो तो चेक करने में नहीं लगेगी, इसलिए Question paper बनाते समय मेहनत कर सकते हैं। यहाँ पे थोड़ी सी वन मार्क्स का है, मैंने डाल दिया। इसका आप सही आंसर भी चेंज, सही आंसर मान लो इलेवन है, ये हो गया। ये बच्चों को पता नहीं चलेगा लेकिन गूगल को पता है और आपको पता है, तो ये डन कर दिया आपने, ठीक है, ठीक है, ये हो गया आपके पास। अब यहाँ पे आप क्या करेंगे, रिक्वायर्ड कर देंगे, रिक्वायर्ड कर दिया मतलब कि ये ज़रूरी, ठीक है। अब ये इस तरीके से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आप ऐड करते जाएंगे,
अच्छा।
ठीक है, और सारे क्वेश्चंस ऐड करते जाएंगे,
हाँ हाँ।
ठीक है। अब ये देखिए यहाँ पे आप चेंज भी कर सकते हैं, ये जो मैंने लिया देखिए ये चेक बॉक्स इस तरीके से अभी राउंड राउंड आ रहे थे, अब ये देखिए रेक्टेंगल टाइप स्क्वायर टाइप में आ जाएंगे, ठीक है। मैंने दूसरा क्वेश्चन डाला, who is the prime, who is the sports minister of India, ठीक, ठीक है। तो ये मैं दूसरा क्वेश्चन था, चेक बॉक्स ले लिए थे। अब यहाँ पे आंसर पॉइंट दो लगा, वन पॉइंट दे दिया मैंने इसको, ठीक है। इस सही राइट, राइट आंसर भी क्लिक कर लिया, डन कर दिया, ठीक है। अब ये हमारे पास ये हो गया, इसका रिक्वायर्ड कर दिया। ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का हमारा एक सेगमेंट हो गया। अब हम इसमें दूसरा सेक्शन जोड़ना चाहें, इसी में अगला क्वेश्चन हम ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन मान लो मैं डिस्क्रिप्टिव इस पर लिखवाना चाहता हूँ, ठीक है। अब डिस्क्रिप्शन लिख, डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन के लिए मान लो मैं किसी पे ऐसे लिखवाना चाहूँ तो मैं ये लिख सकता हूँ, write and write a note ऑन क्रिकेट, ठीक है, क्रिकेट। अब ये शॉर्ट आंसर टाइप है या लॉन्ग आंसर टाइप है, डेफिनेटली मैं इसको लॉन्ग आंसर पे क्लिक करूँ, ठीक है, यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे पैराग्राफ। अब ये यहाँ पे ठीक है लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन हो गया, पैराग्राफ हो गया। अब यहाँ पे देखिए एक आ रहा है रेस्पॉन्स वैलिडेशन। अब ये कितने करेक्टर का लेंथ, लेंथ चाहिए, ठीक है, डेफिनेटली लेंथ में आऊँगा। लेंथ कितनी, मतलब कितने मिनिमम या मैक्सिमम, मैं कहता हूँ कि मिनिमम करेक्टर काउंट, मैं मिनिमम कम से कम इसमें होने चाहिए, मैं कहता हूँ मिनिमम कम से कम 200 करेक्टर होने चाहिए। 200 से कम लिखेगा तो वो इसका सबमिट नहीं होगा। तो क्या होगा, इस पर आप लिख दीजिए आंसर is not correct या फिर नॉट मिनिमम नॉट फुलफिल या जो भी लिख सकते हैं आप, ठीक है, नॉट नॉट करेक्ट, ठीक है, इस तरीके से मैंने लिख दिया। अब ये रिक्वायर्ड कर दीजिए। अब ये देखिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी हो गया। अब इसमें ट्रू फॉल्स भी आप डाल सकते हो, अब जो चाहो वो आप डालते रहो, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे कोई क्वेश्चन डालेंगे, ठीक है, क्वेश्चन मैं डाल देता हूँ अभी, ठीक है, मैंने ट्रू फॉल्स के लिए डाल दिया। आंसर सेम चीज़ वन मार्क्स, ठीक है, ट्रू है, ट्रू पे क्लिक कर दिया मैंने, डन कर दिया, नीचे आएंगे रिक्वायर्ड कर दिया, ठीक है, अब ये हो गया। अब इसी तरीके से हम मतलब मैच भी कर सकते हैं ना, मैच वाला क्वेश्चन जो बनाना है मैचिंग वाला, तो वो देखिए क्वेश्चन मैंने इस पर न्यू क्वेश्चन ऐड किया। अब आप न्यू क्वेश्चन में क्या match of the following, match of the following के लिए आप देखिए कैसे आएंगे, ये इस पर क्लिक करेंगे। अब ये देखिए चेक बॉक्स ग्रिड, ठीक है, ये चेक बॉक्स ग्रिड पे क्लिक कर देंगे तो देखिए column one, column two, row one, इस तरीके से आप ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन या कर सकते हैं। आपको मान लो ये गलत हो गया तो यहाँ से डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। सेम क्वेश्चन कॉपी करना है, अंडू कर सकते हो। अब मेन बात आती है कि ये तो चलो हमने Question paper बना लिया, बहुत अच्छी बात है, लेकिन टाइमर बच्चे तुरंत चेक मतलब इसको करेगा सॉल्व या बाद में करेगा, तो इसके लिए क्या करेंगे, ये थ्री डॉट्स आ रहे हैं, इस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे आ रहा है एड वंस, एड वंस पे क्लिक करेंगे, ठीक है, तो ये आपके इस तरीके से खुल जाएगा। इस तरीके से खुल गया। यहाँ पे ये सर्च बार का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे लिखेंगे आप फॉर्म रिप्रेजेंटेटर, फॉर्म रिप्रेजेंटर, ठीक है, यहाँ पे आप टाइप करेंगे प्रेजेंटर, देखिए आ गया फॉर्म प्रेजेंटर प्लस टाइमर, इस पर क्लिक करेंगे। ठीक है, तो ये इस तरीके से आ जाएगा फॉर्म प्रेजेंटर, इस पर क्लिक करेंगे, इंस्टॉल करेंगे। ठीक है, इंस्टॉल हुआ है, अब ये कंटिन्यू हो गया। ठीक है, अब आईडी चूज़ कर सकते हैं, मैंने ये आईडी चूज़ कर ली जो यहाँ पे है। ये कुछ फॉर्मेलिटीज़ है, ठीक है, ये वो कह रहा है, ठीक है, अलाउ कर देंगे क्योंकि गूगल का ही टूल्स है और गूगल ही यूज़ कर रहे हैं, तो हम इसमें डरने की कोई बात है ही नहीं। ठीक है, ठीक है, जब वहाँ इंस्टॉल कर लेंगे तो देखिए एक नया थीम के बगल में एक नया साइन ऐड हो गया, ये देखिए साइन ऐड हो गया। ठीक है, ठीक है, ये यहाँ पे फॉर्म प्रेजेंटर हमने डाउनलोड कर लिया था। ठीक है, अभी इस तरीके से आएगा स्पोर्ट्स। अब इसमें क्या इमेज चेंज कर सकता हूँ, आप इसमें कुछ भी डाल सकते हैं। ठीक है, मान लो मैंने स्कूल की इमेज मेरे पास है वो डाल देता हूँ। ठीक है, चलिए अभी ये रोज़ डाल देते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे ये हो जाएगा। अब ये बैकग्राउंड तो आपके दे रखा है और टाइम कंट्रोल थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। ठीक है, अब इस ऑलवेज कभी कब खोलना है या फिर स्पेसिफिक टाइम, अभी स्पेसिफिक टाइम मैंने कर लिया। एशिया कलकत्ता उसने ऑलरेडी सेलेक्ट कर लिया अपने आप, बहुत होशियार है। ठीक है, अब ये मान लो अभी मैं बना रहा हूँ, ठीक है, नौ तीन हो रहे हैं मेरे पास। ठीक है, तो जब आप स्टार्ट करना चाहो या एंड टाइम करना चाहो वो आपको तभी हो जाएगा। मान लो अगर मैंने अभी डाला इसका डेट सेलेक्ट कर लिया, अक्टूबर है आज, ठीक है, छः अक्टूबर, ठीक है, डेट तो मैं सेम यही रहने देता हूँ। ठीक है, टाइम चेंज कर लेता हूँ मैं, टाइम का अभी नौ बज रहे हैं तो मैं नौ दस कर लेता हूँ इस पर, जिससे कि मैं आपको रेस्पॉन्स दिखाने में मुझे मदद मिल जाएगी। नौ बज के दस मिनट पे सेट कर दिया। ठीक है, एंड टाइम कब हो जाएगा, ये नौ बज के पंद्रह मिनट पर या ख़त्म कर दूँगा मैं। ठीक है, नौ दस पे शुरू किया, पंद्रह पे ख़त्म। ठीक है, ये हो गया सेट टाइमर स्ट्रिक्टली। ठीक है, चलो ये में ये हो गया। अब ये देखिए ये सब कुछ हो गया, एक्शन कंट्रोल, पब्लिश। अब बात आती है यहाँ पे पब्लिश करने की। ठीक है, ये तो सेव सेटिंग हो जाएंगे। अब पब्लिश फॉर्म, पब्लिश फॉर्म इसका मतलब ये हुआ कि जो आपने फॉर्म बनाया है, इतनी मेहनत करी है, वो आपको पहुंचाओगे कैसे, बच्चों तक कैसे होगा। ठीक है, तो publish form, copy link clipboard, ठीक है, ये आप डायरेक्ट कर सकते हो। कॉपी कर लिया, ये आपका लिंक जो है कॉपी हो गया। अब आप चाहो, ठीक है, तो कैसे भी भेज सकते हो आप, जैसे चाहो व्हाट्सअप पे भेजना चाहो व्हाट्सअप पे भेज दो, जैसे भी आप चाहो वैसे आपको इसको भेज सकते हो, ठीक है। मैं इसको व्हाट्सअप पे भेज दे रहा हूँ अभी, फिर मैं रिस्पॉन्स दिखाता हूँ आपको। ये व्हाट्सअप ओपन कर लिया मैंने, यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करेंगे, मान लीजिए चंद्रा सर का है, ठीक है, लॉन्ग प्रेस करेंगे, पेस्ट आ गया, यहाँ पेस्ट कर देंगे और ये सेंड कर देंगे, तो ये चला गया, ठीक है।
ये देखिए मैंने इनको लिंक भेजा था, उन्होंने ओपन किया, हो जाएगा ओपन, फिर मैं बताऊंगा आपके लिए, रिस्पॉन्स दिखाऊंगा कहाँ से होगा। देखिए अब ये फॉर्म हमने भर दिया था, Question paper सॉल्व किया, ये आ रहा है your response has been recorded, ठीक है। देखिए वो वहाँ पे जो सबमिट किया था फॉर्म, यहाँ पे देखिए क्वेश्चंस के बगल में आ रहा है रेस्पॉन्सेस, ठीक है। तो जो एक व्यक्ति ने जो रेस्पॉन्स किया था सर ने, ठीक है, अब उनके सब तरीके से आ रहा है। See response okay got it, वो बता रहा है गूगल वाला कि आपको हेल्प कर रहा है, ठीक है। ये रिस्पॉन्स आ गए, किस तरीके से आ गए, पूरा चार्ट समरी सब कुछ आ चुका है यहाँ पे। अब ये मैं देखते जाऊँ, ठीक है, ये क्वेश्चन कौन सा गलत किया है, क्वेश्चन क्वेश्चन गलत किया है, पहला वाला इस तरीके से, दूसरा, तीसरा, ठीक है, चौथा, ठीक है, ये सब कुछ ये क्या आंसर दिए हैं उन्होंने, सब कुछ चेक कर सकते हैं, ठीक है। ये किस, अब भरा किसने था, ठीक है, वो चंदलाल जी ने भरा है, ठीक है, आईडी नाम सब कुछ इस पर आ गया कि कौन से क्वेश्चन सही आंसर दिए, कौन से गलत आंसर दिए, ट्रैकिंग, और ये देख सबसे नीचे ट्रैकिंग आईडी भी है, सब कुछ हो रहा है यहाँ पे। गूगल ने बहुत बढ़िया टूल्स ये बना के दिया। अब देखिए, अब मैंने ये करना है कि जो रेस्पॉन्स है बच्चों का वो वापस भी तो जाना चाहिए उनके स्कोर, तो ये आ रहा है रिलीज स्कोर, ठीक है। रिलीज स्कोर पर क्लिक करेंगे तो ये चंदलाल जी की आईडी है, तो यहाँ पे मैं करूँगा सेंड ईमेल्स एंड रिलीज, यहाँ पे क्लिक करूँगा, इमीडिएटली उनके पास इसका रिस्पॉन्स पहुँच चुका होगा, वो यहाँ पे चेक कर लेंगे, ठीक है। तो ये हमारे गूगल फॉर्म्स की बात हो गई, पूरा हमने सेटअप करना सीख लिया, कैसे बनाने हैं। आप इसमें twenty marks, ten marks, hundred marks और जितने चाहें क्वेश्चन आप इसमें ऐड कर सकते हैं। फिर भी यदि आपको कोई भी क्वारी होती है, कोई प्रॉब्लम आती है, आप मुझे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं, टेक्स्ट मैसेज कर सकते हैं, आप हमारे साथ कनेक्टेड हैं, ठीक है। I hope समझ में आया होगा। जब तक के लिए thank you, stay safe, stay healthy.